नमस्कार दोस्तों भगवन आप से भी कबला करूँ रापकी सरीक्षाय में नुकामने पिरी हूँ दोस्तों आज मैं आप से भी को इस हाथ से रिलेटेड महत्पन जान करूँए करूँगो जिसमें सर्पतम यहाँ पर आपके फिंगर के एनलेसिस के बाद इस पर पाम का इनलेक्स कर आप सभी के सामने पर करूँगो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिंगर क्लेंट पाम के कमपरिजन में थोड़ा सा शॉट है जो एक fast tradition making habit को थोड़े जल्दबाजी को हर बड़ी किसमे के nature को देशता है लेकिन इसका जो negative पक्ष होता है शॉट फिंगर का वो होता है immediate action ले लेना यानि बिना सूचे समझे अपनी बात को के देना या direct action ले लेना तो वो आपके इंदर नहीं रहेगा क्योंकि आपके जो finger है इसमें thickness बहुत अच्छी है तो जब thickness और भारीपन finger में देखने को मिलता है तो immediate work करने की tendency होती है लेकिन हर काम में कई न कहीं थोड़ा अपना सूच भूच और step by step proper pro cons analysis करके काम करने की चेस्टा होती है तो इस condition में हर काम में कहीं न कहीं अपने तरफ से perfection या थोड़ा extraordinary work करने की जो capability है वो build हो जाता है लेडल finger की जो length है तक्रिबन third finger के फॉस्पोर से काफी उपर है तो आपका market sense और knowledge बहुत अच्छा रहने वाला है आपका communication skill भी even बहुत अच्छा रहेगा और work management भी बहुत अच्छा रहेगा एक समय पर एक से ज़्यादा काम भी आप easily handle tackle कर सकते हैं और इस condition में आपके पास जो ग्यान है आपका जो एक प्रकार से work करने की जो capacity है इसका लाब दूशों को बहुत अच्छा मिलेगा इसलिए अगर आप चाहें तो independently work definitely prefer कर सकते हैं यानि business में जा सकते हैं social media या फिर computer या फिर internet इन सब के माद्यम से भी independent work prefer कर सकते हैं क्योंकि आपका little finger बहुत अच्छा है तो आपके अंदर जो एक प्रकार का punctuality management discipline या फिर अपने तरफ से 100% efforts देने का जो एक tendency है उसके करण आपको बहुत जादा लाब मिलेगा अगर बहुत successful personality को build करता है third and first finger के length में third finger के length जादा stronger तो आपको risk taking nature यहाँ पर देखने को मिलेगा आपके अंदर में इसका मतलब यह होता है कि कोई भी नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते हैं और बहुत जदा hard working nature personality build होती है सिर्फ खुद के महनत पराकरम कोशिश से आग काम में upgradation या minor changes करते रहने की आदत आपके अंदर रहेगी first finger के लिए short है थोड़ी तो यह down to earth किसम का nature देता है इस condition में ego attitude नहीं होता और आगे से रेकर के ज्यान का production करना भी पसंद नहीं करते हैं finger के उपर बहुत rarer यहाँ पर आपकी lines के availability है सीधी तो आपके friend circle बहुत इस अजलता से हाथ से फिसलता है finger के जो यहाँ पर आपके notes है वो develop ठीक है जो इस first body किसम का nature देता है जिसके करण सीधे स्पर्ष रूप से बाचित करना सुनना वेचरना basic nature में होता है phalanges और खासकर internal marks आपका develop ठीक है तो stamina energy रोख प्रति रोदक्षमता भी ठीक रहेगा thumb क size थोड़ा short है तो to the point बात करना सुनना ही ज़्यादा पसंद करेंगे और यहाँ पर आपका जो first feelings है उसकी lens ज़्यादा strong है तो आपके अंदर will power बहुत strong है यही reason है कि एक बार जो ठाने के निश्चित रूप से कर दिखा पाने में सक्षम रहेंगे और यहाँ यहाँ पर य स्कुरिशन में convert हो रहा है जो hard working nature के निशानी होता है शारेरिक या मानसिक कभी किसी प्रकार के पराकरम या महनत से आप यहाँ पीछे नहीं हटेंगे आपके हतेली में नीचे का अरिया ज्यादा developed है तो independent हो रके करना आपको ज्यादा पसंद रहेगा जिसमें उस काम के माल आपका थोड़ा का मेरे ले रहा है जुपिटर माउन के उपर जब भी आड़ी रेखा गुजरती है तो इस condition में बहुत ज़्यादा अध्यात्म में रूची धार्मी किसमे की प्रववती के साथ सथ दान धर्म और पूजा पार्ट में बहुत involved करता है तो आप जिससे जातक तमाम तरह के धर्मों को मान ये करने वाले देखने को मिलते हैं दयालो किसमे की प्रवती होने के करण आगे से रह करके दूसरों की मदद करना करोणा दया अपने अंदर रखना एनिमल लवर और सोशल वरकर मेंली देखने को मिलते हैं इस condition में पार्टनर भी बहुत ज़्य प्रॉमिनेंट नहीं है इन फ्यूचर अगर ये होगा देन आफ्टर बहुत बड़े लेवल पर आप काम करते हों देखने को मिलेंगे तो जुपिटर एड़ देन रिस्पॉंट ही कर रहा है लेकिन एरिया कहीना की थोड़ा कम दे रहा है और साइड से दब भी रहा है तो म 31 के एज के आते आतक तक जो है marriage के chances full confirm हो जाएंगे तो most probably next year जो है कई न कहीं आपके लगने बैठेगा दूसरी बात यहाँ पर करें Saturn की विशे में तो Saturn पर जब भी आड़ी रेखा होती है और सूर के उपर भी crosses के science होते है या छोटा मोटा भी island होता है जैसे यहाँ पर एक पितर दोश निर्मित करता है अतेली में अनेको प्रकार के पितर दोश की योग बनते हैं लेकिन उसमें जो सबसे common पितर दोश जो होता है वो शनी और सुर के दुष प्रभाव के कारण होता है कई मर्तबा इसको जो है पितर दोश ना केते वे pending कर्मा के अंतरकत भी माना ज जाएगा जो में पितर दोश का ही रेमेडी है लेकिन उसको pending कर्मा कभी रेमेडी के अंतरकत दिया जाता है तो यहां पर इस करण क्या होता ही क्योंकि सेटन हमको क्या करते हैं किसी काम में एक्सपर्ट बनाते हैं या फिर सैडिस्फेक्शन देते हैं और सूर जो है हमको सक एडिट लेकर कि जाएगा अपने ही लोगों के सा धोका मिसगाट मिस्यूज होते पाए जाते हैं और हर काम में रुकावटे आनत आये हैं अगर आप सोचने कि चलो फ्री हो गया माइंड अपको इदिक करने अब तो काम हो गया कुछ न कुछ बाधा उसी समय आएगा और लास्ट मुमेंट पे आकर कि स्ट्रगल फेस करना पड़ता है इसलिए यह अनसटिस्वेक्शन भी इंडिकेट करता है तो यहाँ पर इसका रेमेडि जब आप परफॉर्म करेंगे उसके बाद जाकर कि यह जितने भी इशूज है धीरे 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 आपके खतम होना तो सेल्वमेड लख लेन यानि आप मेहनत तो बहुत करते लेकिन रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है आपके अंदर कैपिबिलेटी बहुत बड़े लेवल पे काम करने की है लेकिन उस बिहाव पे नहीं आपको पद मिल पा रहा है नहीं पेसा मिल पा रहा है नहीं उस प्रकार इसलिए चिंताली बात नहीं है, सूर के उपर बात करेंगे, तो सूर के उपर सिर्फ आइलेंड का ही साइन नहीं है, यहाँ पर आपके ट्रेंगल का साइन भी हलका से बिल्ड होता दिख रहा है, और यह जब साइन प्रोमिनेंट हो जाता है, तो अपने घर परवर में सबसे समरेद प्रसीद खुशाल, या फिर दूर दूर तक, यानि अलग अलग जो है एक प्रकार से नेशन में भी नाम होने की योग या फिर काम कोई भी फैलने की योग निर्मित होता है, तो क्योंकि यह ट्रेंगल का साहन है इसलिए प्रोटेक्शन हो जाता है, और सूर कारक है आपके गुडविल का नेम फिर्म का, तो नाम जो है दूर दूर तक फैलने वाला इस कंडिशन में होता है, तो इसलिए ये प्रोटर वेल्थ है, नेम रिस्पेक्ट के साथ पावर अथोरेटी भी देता है, और इनफेक्ट जो लोग पावर पोजिशन में हों, उन सभी से बहुत पर्सनल अच्छे कनेक्शन भी बिल्ड करवा देता है, और हाथ की नीचे काम करने लिए लोगों की संख्या भी बढ़ती है, तो ये साइन अभी हाला की बिल्ड हो रहा है, लेकिन ये इन फूजर प्रोमिनेंट हो गया, तो ये सारी इंडिकेशन आपको आएंगे, दूसरी जो फॉर्मेशन है वो आपके सूर की वो आ रही है आउटर मार्स से कनेक्टे, जब भी आउटर मार्स से जुकी हुई सूर रेखा उत्पन होती है, तो इस कंडिशन में संघर्ष तो जीवनें बहुत रहता है, पक पक पर हाड़ वर्क देखने को मिलता है, कोई का घुत किया है और सेना पती शान्ति से नहीं बेट सकता, दूसरा इसको पूर्वु पुन्य रेखा भी कहते है, जिसका तात पर यह होते है कि बहुत सारे पेंडिंग कर्मा क्लियर करने आते हैं, लोगों का लें देन क्लियर करते हैं, तो बहुत सारे लोग आपकी लाइफ म बहुत स्टॉंग है और इस प्रगार की जो सूरी रेखा ये संगर्ष के सासद specialized type की personality को create करता है तो आपका जो काम रहेगा उसमें आप specialist हो पाएंगे और यही reason है कि आगे चलके सूरी रेखा बहुत strong हो गई है जो कि proper name, respect, success, wealth और बहुत अच्छा prosperity property create करता है एक और another sign create हो रहा है वी symbol का जिसे यह शश्वियों कहते हैं और इस condition में खुद के पराकरम मेहनत के कारण नाम इज़ शोरत अच्छे से कमा पाते हैं या सफल हो पाते हैं मरकरी के उपर भी एक सेते देख रेखा multiple languages के knowledge को, मीठी बोले आकरशित व्यक्तितों को और good communication और marketing skill, work management के साथ convincing skill को भी build करता है इस condition में intelligence बहुत अच्छी होती है और यही reason ही कि सीखने समझने के सक्षमता, बातों को याद रखने के सक्षमता बहुत अच्छी देखने को मलता है तो इस प्रकर का mercury react बहुत अच्छा करता है life में और ज्यादा good performance के लिए और छोड़ी से छोड़ी बार एक से बार एक बातों का भी knowledge आप जैसे जाए तक बहुत अच्छा रखते हैं रखते हैं यहाँ पर आपकी जो प्रेदर रेखा है वो सीधे यहां से निकलके शनी पर आकर के रूखी हुई है तो इस कंडिशन में थोड़ा hidden टाइप nature रहता है अपने emotions को ज्यादा share करना पसंद नहीं करते और थोड़ा सा अपने personal life को manage ज्यादा करते हुए पाय जाते हैं दूसरी बात कि यहां से overlap करके जो रेखा जूपिटर पर जा रहे है यह emotional और धार में किस्म की प्रवति को उत्पन करता है और नीचे जाने वाली इस प्रेखार की रेखा practical, logical और थोड़ा workaholic nature ज्यादा create करके देती है तो इस condition में यह mixed nature को create कर रहा है जिसके करन depend करता केसा समय परिस्ति तो उसके नुसर अपनी emotions, feelings को adjust करते हो पाए जाएंगे आपका mind line पूरा का पूरा merge चल रहा है around 27 and 8 की age के आसपास तक तो इस condition में ज्यादा life में growth नहीं मिल पाती है, dependency थोड़ी ज्यादा देखने को मिलती है, independent decisions नहीं ले पाते है, फिर mind line इसके ब जो minor changes आ रहा है वो भी 36 तक आ रहा है, तो 36 के age से continuous growth आपको आपकी life में देखने को मिलेगा, और mental जो भी tension, pressure या trouble है वो सब around 31 और 32 के age के बाद में खतम हो जाएगा, क्यों खतम होगा, क्योंकि another mind line generate हो रही है जो mental stability, mentally strong और mental peace देने के लिए आती है, आप देख सकती है, पहल second one mind line बहुत strong है, even long भी है, तो इस condition में और ज़्यादा long heart deep studies करने की योग, या फिर और ज़्यादा life में बड़े risk लेने की योग निर्मित होते हैं, और outer master से जब भी mind line connected होती है, बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति को साहस देता है, यानि courage, तो इस condition में होसला, साहस, जुनू में resources को fulfill करते हुए, सारे desire और ambitions को complete करते चले जाएंगे, इसलिए बहुत बड़े experience holder भी बनेंगे, जिसके करण अपने कार्य छेतर में बहुत बड़ा position पावर आप हांसिल कर पाएंगे, आपकी mind line straight होने के करण, आपके अंदर memory बहुत sharp है, यही reason है, कि छोटे सो छोटे प हो गया है, और यह रेखा कईना कहीं थोड़ा बाहर के तरफ जुक रही है, हाला कि इसका ending तो शुकर के तरफ ही हो रहा है, जो कि इस बात को प्रेरित करता है कि आप बाहर तो जन्मिस्तान से दूर जाएंगे ही, लेकिन 8 देन वापिस अपने hometown पे ही आ जाएंगे, आपके लाइफ लाइन का flow बहुत अच्छा हो रहा है, तो बहुत अच्छा लंबा आयू, अच्छा स्वास्ति है, निर्मित करता है, सपोटिव लाइन का काम है, लाइफ में जितने भी obstacles और trouble है, उसको खतम करना और dream, desire, ambitions को complete करना, तो यह सभी combination आपको आगे चल करके, दूसरों क गठन बलो जब मानसिक बलो ठीक रहता है, शुक्र भी position में अच्छा ही थोड़ी सी कामुकता, अथो sexual pleasure को जादा indicate करता है, और यहां कि आड़ी रेखा unwanted tension pressure, unnecessary worries को create करती है, जो कि overthinking, negative thinking या family pressure के द्वारब build होता है, और यह most probably Saturn के आड़ी रेखा के कारण होता है, क्योंकि य जादा कराती है, राई का पाहड तिल का तार बहुत जल्दी हो जाता है, तो शुक्र पर जब इसी आड़ी रेखा हो तो relation maintain नहीं हो पाता, peacefulness, happiness देखने को बहुत कम मिलता है, unwanted tension, pressure, stresses देखने को मिलता है, minor family life issues लगा रहता है, और proper जो luxuries, royalty, standard of living वो maintain नहीं हो पाता है, तो यह सारी चीज़े कब होगी, जब आप overthinking, negative thinking और तमाम तरह के pressure से थोड़ा दूर हटेंगे, और remedies को follow करेंगे, तो बहुत जल्दी विवाहिक जीवन का सुख भी आप भोग पाएंगे, शुक्र आपका छेतर वाइस बड़ा है, तो आप बहुत शौकिन किसम के इंसान है, तो इस प्रकर का sign कहीं न कहीं sudden gain और wealth और अचानक से होने धनलाब की स्थिति उत्पन करता है, ट्रेंगल का sign चंदर से connected हो, 101% जर्मिस्तान से दूर खुद की property बनती है, चंदर के उपर आड़ी रेखा थोड़ा जादा तो घुमने फिनने का शोक जादा रहेगा, थोड़ पर आपकी mercury line prominent developed नहीं है, तो पैसा तो जीवन में आएगा ठीक, कैसे जाएगा आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए investment करते रहना कई न कहीं अपना पैसा फसाना आपके लिए जादा fruitful और beneficial रहेगा, और left hand में भी देख सकते हैं कि luck line के fluency कुल मिला करके ठीक है, another line direct 36 के age में generate होके Jupiter बजा रही है, continuous growth है आपको बहुत बड़े position power तक आप जाएंगे, और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि पतंग के चीन की आकरती prominent यहाँ पर बनी हुई है, तो इस condition में एका एक जीवन में बहुत जादा नाम इज्यत बढ़ता है, लेकिन संघर्ष उसक जीवन में धीरे-धीरे आना शुरू हो जाएगा, और marriage के बाद life में कभी पीछे मुण के नहीं देखना है, marriage आपका बहुत अच्छा है, यह थी सबसे महत्मूर्ट बाते आपके हाथ के regarding, आशा करता हूँ सभी परेशनों को अत्तर मिल गया हो, आशा करता हूँ किसी प्र